Question number third, find the value of, इसमें टोटल फिफ्थ क्वेश्चन है, फाइव तक हम फाइव क्वेश्चन इसी में करने वाले हैं। ये जो क्वेश्चन हमारा दिया हुआ है वन टू फाइव, इसकी वैल्यू फाइंड करनी है। सो वैल्यू फाइंड करने से पहले मैं आपको बता दूं कि एक फार्मूला आता है a raise to power zero, किसी भी नंबर का पावर ज़ीरो हो जाए तो उसकी वैल्यू वन होती है, याद आप रखना ये। किसी भी नंबर का power zero, thousands power zero is equal to one, crore power zero is equal to one, ये हमेशा फंडा याद आपको रखना है, ठीक है। तो फर्स्ट वन क्वेश्चन है three raise to zero plus four raise to minus one bracket close into two raise to power two, इसकी वैल्यू हमें फाइंड करनी है। देख लीजिए क्या हम करेंगे यहाँ पे, अभी हमने बताया formula a raise to power zero is equal to one, so three raise to power zero is equal to one and four raise to minus one है, सो फोर वन अपॉन फोर हम लिख सकते हैं ना ऐसे अकॉर्डिंग टू फॉर्मूला, ठीक है। टू टू जा फोर, यानी टू इंटू टू ऐसे भी आप लिख सकते हो, ठीक है। अभी देख लो तो यहाँ पे एलसीएम लोगे आप, यहाँ आपका फोर आया एलसीएम, फोर फोर वन जा four plus one again bracket close four, ठीक है। Four one five upon four into four, ठीक है। Four four cancel is equal to five, ये आपके क्या हुआ, फाइव आपका आंसर हुआ। क्लियर। क्वेश्चन सेकेंड आप देख लो, बहुत इजी है, समझ में आ रहा है ना। Again two raise to power minus one, so हम इसको लिख सकते हैं वन अपॉन टू, सेम चीज four raise to minus one, so one upon four bracket close divide by two raise to minus four है, सो हम लिख सकते हैं टू रेस टू टू, ठीक है, प्लस में था हमने माइनस में कर दिया। Again one upon one multiply one and two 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 four चार एट। अभी एक चीज़ और देखना, बहुत ही मज़ेदार चीज़ है जानने के लिए, a raise to power m, ठीक है, divided by a raise to power n. So आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो, a raise to power m into one upon a raise to power n, ठीक है। ये फॉर्मूला याद रखना। तो इसी फॉर्मूले पे हम इसको पुट करने वाले हैं। साइन चेंज होगा, डिवाइड को अगर हम मल्टीप्लाई में चेंज करते हैं तो इसका रेसिप्रोकल हो जाता है। क्या हो जाता है, रेसिप्रोकल, यानी कि ये टू टू रेस टू टू ऊपर चला जाएगा, two raise to two one. Clear हुआ। So one upon eight into two two ज़ा फोर, फोर वन ज़ा फोर, फोर टू ज़ा eight is equal to one upon two. This is your answer. Clear. Again third one question देख लो। थर्ड वन क्वेश्चन है one upon two raise to minus two plus one upon three raise to minus two plus one upon four raise to minus two. अभी सबसे पहले तो हमें क्या करना है, इसको आ, पहले माइनस के साइन को आप ये कर लो, one upon one by two का पावर टू लिख सकते हैं ना हम। अभी इससे पहले के क्वेश्चन में किया था हमने, again one upon one upon three का पावर टू प्लस था, नीचे लाके माइनस कर दिया, again one one upon four raise to two. अभी मैंने क्या बताया था, इस तरह का अगर क्वेश्चन हो तो इसमें ये जो नीचे का पार्ट होता है ये रेसिप्रोकल हो जाता है इसका, यानी कि two raise to two plus three raise to two plus four raise to two. Clear ना? टू टू ज़ा फोर, थ्री थ्री ज़ा नाइन, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन। क्लियर? अभी देख लीजिए तो यहाँ पे थर्टीन और सिक्सटीन ट्वेंटी नाइन, ये आपके क्या हुए आंसर्स हुआ। ठीक है, इसी तरह क्वेश्चन नंबर हम फोर्थ देखेंगे। फोर्थ है हमारा three raise to minus one plus four raise to minus one plus five raise to minus one whole raise to zero. सबसे पहले तो हमें ब्रैकेट के जो अंदर में है इनसाइड उसको हमें ब्रेक करना है, उसको सॉल्यूशन करना है। सो वन अपॉन थ्री लिखेंगे ना, three raise to minus one को, अगेन वन अपॉन फोर लिखेंगे four raise to minus one को, similarly one upon five raise whole raise zero. So यहाँ पे आपने क्या किया, एलसीएम लिया, ट्वेल्व सिक्स सिक्सटी। आप एलसीएम लोगे, आपको देख लो आप थ्री फोर फाइव का हमने एलसीएम लिया, three times four five, four से हमने किया फाइव एंड फाइव से किया one one one, so three twelve, twelve four twelve five सा सिक्सटी। थ्री से हमने डिवाइड किया twenty times, so twenty plus four से डिवाइड किया तो फिफ्टीन टाइम्स एंड फाइव से किया तो twelve times raise to zero. Clear? Again हमारा क्या हो जाएगा, यहाँ पे इसको सबको प्लस करना है, seven four upon sixty raise to zero. और इससे पहले कि मैंने फार्मूला आपको बताया था कि किसी भी नंबर का पावर जीरो उसकी वैल्यू क्या होती है, वन होती है। सो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये ये आपका वन हो जाएगा। क्लियर हुआ ना? बहुत इजी क्वेश्चन है। Last one question, question number third का हम देखेंगे फिफ्थ। अभी देख लो इसमें दो ब्रैकेट है, तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, कौन से ब्रैकेट का एक्शन करते हैं हम, स्मॉल ब्रैकेट का। सबसे पहले देख लो तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं minus two raise to three minus two. Clear? पहले ये कर लो, ब्रैकेट को पहले ब्रेक कर लो आप। यहाँ पे हम ऐसे लिख सकते हैं क्या, minus two raise to three ब्रैकेट ब्रैकेट में मल्टीप्लाई हमने अभी बताया था होता है, पावर पावर में क्या होता है हमारा मल्टीप्लाई होता है, ठीक ना। सो अब क्या हो जाएगा हमारा रेसिप्रोकल कर, इसका हमने माइनस है तो इसको पॉजिटिव करना, तो minus two raise to three का पावर फोर। हमने बताया था जब इस तरह का हो तो इसका नीचे के पार्ट का रेसिप्रोकल कर देते हैं हम। So three raise three by minus two का पावर फोर, ठीक है। अभी हम क्या करेंगे, three into three into three into three minus two into minus two into minus two into minus two, again यहाँ हो जाएगा थ्री, थ्री थ्री ज़ा नाइन, नाइन थ्री ज़ा twenty seven and eighty one minus minus plus and यहाँ हो जाएगा सिक्सटीन, यानी एटी वन अपॉन सिक्सटीन, ये आपके आंसर हुए।